Good morning to all of you friends. आज मैं आप लोगों के लिए phrasal verb लेकर आई हूँ। phrasal verb दो या तीन वर्ड्स का बना होता है और इसके खास अर्थ होते हैं सामूहिक रूप से, और ये खास अर्थ एक वर्ड या एक से अधिक वर्ड होते हैं। आगे हम कुछ इम्पॉर्टेंट phrasal verb को पढ़ेंगे। रन अवे। रन अवे का हिंदी अर्थ होता है भाग जाना। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, as soon as the police came the thief ran away. ज्यों ही पुलिस आई त्यों ही चोर भाग गए। रन अवे दो वर्ड्स का बना है, run plus away. Look after, देखभाल करना। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, there is a no one to look after the orphan. अनाथ की देखभाल करने के लिए कोई नहीं है। लुक आफ्टर दो वर्ड्स का बना है, look plus after. It is very important phrasal verb. Look on. Look on का हिंदी अर्थ होता है समझना, मानना। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, I look on him as my brother. मैं उसे अपने भाई की तरह समझती हूँ। Look on. Look on phrasal verb दो वर्ड्स का बना है, look plus on. Put on. Put on का हिंदी अर्थ होता है पहनना, दिखाना। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, my teacher always puts on simple dress. मेरे शिक्षक हमेशा साधारण कपड़ा पहनते हैं। पुट ऑन। पुट ऑन दो पुट ऑन दो वर्ड्स का बना है, put plus on. Get in. Get in phrasal verb का हिंदी अर्थ होता है पहुंचना। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, the train got in an hour late. Train एक घंटे देर पहुंचा। गेट इन भी दो वर्ड्स का बना है, get plus in.
गेट अवे, इसका हिंदी अर्थ होता है भाग जाना, निकलने का मौका पाना। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, Some of the prisoners got away from jail. कुछ कैदी जेल से भाग गए। गेट अवे भी दो वर्ड्स का बना है, get plus away. Go up. Go up का हिंदी अर्थ होता है ऊपर उठना, बढ़ना। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, The prices of everything are going up. पर प्रत्येक चीज़ की कीमत बढ़ रही है, हर चीज़ के दाम बढ़ रहे हैं। रिंग अप। रिंग अप का हिंदी अर्थ होता है टेलीफोन करना। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, As soon as he saw the thief he rang up the DSP. ज्यों ही उसने चोर को देखा त्यों ही उसने डीएसपी को टेलीफोन किया। रिंग अप भी दो वर्ड्स का बना है, ring plus up. Put up with, इसका हिंदी अर्थ होता है सहन करना, बर्दाश्त करना। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, Who can put up with such an insult. ऐसी बेइज्जती कौन बर्दाश्त कर सकता है। Friends, put up with three words का बना है, put plus up plus with. Get up. Get up का हिंदी अर्थ होता है उठना, जगना। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, I get up at five A M every day. मैं प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे उठती हूँ। मैं प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे उठती हूँ। गिव अवे, बांटना, देना। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं, The prizes were given away by the BDO. इनाम बीडीओ के द्वारा बांटे गए। The bride was given away by her father. Please like, share, subscribe and also comment on video.